Election commission of India द्वारा लोकसभा के शेड्यूल के डिक्लेयर होते ही ये तय हो गया था कि UPSC Prelims 2024 Postpone हो जाएगा, और हुआ भी कुछ ऐसा ही। UPSC Prelims 2024 अब 26 मई नहीं बल्कि 16 जून 2024 को करवाया जाएगा। हमने इसे लेकर दो वीडियोज भी बनाए थे, परंतु देश के कुछ महान कमेंट जीवी महापुरुषों को ये रास नहीं आया था। उन्होंने उल्टा हमें ही ज्ञान देना शुरू कर दिया था कि हम फेक न्यूज फैला रहे हैं। तो आज का ये वीडियो उन कमेंट जीवी को डेडिकेट कर रहा हूँ। UPSC का Official statement आ गया है, जरा अपने ज्ञान चक्षु को खोलकर ये वीडियो देखिएगा। UPSC Prelims 2024 की परीक्षा को Postpone करते हुए कमीशन ने जो बयान अपने आधिकारिक वेबसाइट पर जारी किया है, मैं उसे आपके स्क्रीन पर अभी डिस्प्ले कर रहा हूं और उसे पढ़ भी रहा हूं। Due to the schedule of the impending general election, the Commission has decided to postpone the Civil Services Preliminary Examination 2024, which also serves as a screening test for Indian Forest Service Examination 2024 from 26 May 2024 to 16 June 2024. It means Lok Sabha के चुनावों को देखते हुए प्रीलिम्स एग्जाम अब 16 जून 2024 को करवाया जाएगा। इस एग्जामिनेशन की तैयारी के लिए एस्पिरेंट्स को अब तीन वीक्स और मिल गए। दरअसल चुनावों में कई UPSC एस्पिरेंट्स की इलेक्शन ड्यूटी होती है। अब सर्किल ऑफिसर साहब 25 मई को अपने क्षेत्र में चुनावों का प्रबंध देखते या 26 मई को कलेक्टर बनने की परीक्षा देते। इसी प्रकार लाखों एस्पिरेंट्स वोट भी नहीं कर पाते, क्योंकि उनको एक दिन पहले ही एग्जाम के लिए ट्रेवल करना होता है। इन्हीं बातों को ध्यान में रखते हुए UPSC ने एक तर्कसंगत निर्णय लिया है और अब आपकी एग्जाम 16 जून को होगी। At last I will reiterate here that Exams Hub is a very small YouTube channel currently and authenticity of our news is our pride.